Hello everyone, welcome to our YouTube channel. In this video we will discuss the term variation of free energy with the temperature and pressure, and second हम discuss करेंगे variation of chemical potential with the temperature and pressure. ठीक है, अब देखिए जो वेरिएशन है ना केमिकल पोटेंशियल्स का, लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस कर लिया था कि जो पार्शियल मोलर क्वांटिटीज़ क्या है, एक्टिविटी फुगेसिटी टर्म देखी थी, एंड हमने जो पार्शियल मोलर free energy थी और केमिकल पोटेंशियल्स देख लिया था कि क्या होता है। ठीक है, अब इन दिस वीडियो हमें क्या करना है कि जो chemical potential है ना म्यू, उसका वेरिएशन देखना है कि temperature pressure के साथ क्या होगा। एंड सेकंड हम देखें, फर्स्ट ये देखने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि वेरिएशन free energy का क्या होता है temperature pressure के। ठीक है, ये हमने देख लिया था जो आपका म्यू था क्या था वो curl G by curl N I. ठीक है, एट कांस्टेंट जो भी आपके temperature है, pressure है, number of moles, mu I क्या होता है आपका chemical potential. ठीक है, अब हमें सबसे पहले हम देखेंगे कि वेरिएशन क्या होगा free energy का विद temperature एंड pressure. ठीक है, उसके लिए ये हमें पता है कि जो free energy है ना वो कैसी प्रॉपर्टी है, एक्सटेंसिव है, और हमें पता है कि एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी और फंक्शन किसका अज्यूम कर लिया कि वो temperature का, pressure का, जो भी कंपोजिशन है सिस्टम के, तो उसको हम कैसे लिख सकते हैं, जैसे जो गिब्स free energy है वो फंक्शन है temperature का, pressure का एंड नंबर ऑफ मोल, जैसे N one, N two, N three and so on हम मान सकते हैं। ठीक है, एन आई तक। अब हम change in Gibbs free energy निकालेंगे तो डी जी तो क्या हो जाएगा, एक बार तो हम जी का चेंज किसके रिस्पेक्ट में, temperature, one bar pressure, then number of mole के रिस्पेक्ट में, तो डी जी निकाल लेंगे, क्या हो जाएगा curl G by curl T. अब टी के रिस्पेक्ट में क्या तो बच कौन गया, pressure एंड temperature, तो ये दोनों कांस्टेंट मीन्स नहीं, temperature के रिस्पेक्ट में तो हमने कर लिया, pressure एंड जो नंबर ऑफ मोल है कैपिटल एन से मान सकते हैं, means N one N two N three so on and into में डी टी। अब सेकंड किसके रिस्पेक्ट में करेंगे हम, pressure की, तो curl G by curl P T into N, यहाँ पे हो जाएगा डी पी। अब नेक्स्ट क्या करेंगे हम, देखो curl G by curl, अब फर्स्ट नंबर ऑफ मोल के लिए जैसे कर्ल एन वन है तो यहाँ पे हो जाएगा D N one and constant क्या हो जाएगा temperature pressure. अब देखो फर्स्ट तो रिस्पेक्ट में आ गया तो कौन सा, जिसमें सेकंड जैसे N two N three and so on. अब सेकंड जैसे हम लिख सकते हैं curl G by curl N two second number of mole के लिए, तो कांस्टेंट है temperature pressure first N three and so on, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है, अब हमने मान लिया कि आपका सिस्टम कैसा है, जैसे कैसा आपके पास है क्लोज सिस्टम है, तो क्लोज है तो दैट मीन यहाँ पे कोई भी आपका नंबर ऑफ मोल चेंज नहीं होंगे कि सिस्टम में, तो मीन्स जो change in number of mole है जैसे डी एन वन वो क्या हो जाएंगे जीरो, तो डी एन वन भी जीरो, डी एन टू भी जीरो, क्योंकि क्लोज सिस्टम में नंबर ऑफ मोल तो चेंज नहीं हो रहे, तो क्या टर्म बच गई ये ऑल थिंग्स जीरो, तो कितनी थिंग्स आ गई ये, तो डी जी किसके इक्वल आ गया आपके पास, वो आ गया curl G by curl T and P into में एन, इंटू में क्या था डी टी एंड प्लस में curl G by curl P, ये था आपके पास temperature एन इंटू में डी पी, ये ऑल थिंग्स तो जीरो हो गई क्लोज सिस्टम के लिए। एंड ये हमें एक रिलेशन होता है, जैसे हमने कैलकुलेट भी किया था जो मैक्सवेल्स किया था, देखो डी जी की वैल्यू क्या होती है, एक रिलेशन होता है V D P minus S D T, हमने थर्मोडायनेमिक में रिलेशन देखा है, कि जो डी जी होता है चेंज इन free energy किसके इक्वल होता है V D P minus S T T, ठीक है। अब इस थिंग्स को हमें इससे कंपेयर करना है। देखो ये भी डी जी के इक्वल, तो दोनों को कंपेयर कर सकते हैं, तो V D P minus S T T equal to इस टर्म के, तो यहाँ से कंपेयर करेंगे तो डी पी के साथ में कौन सी टर्म है, वी, तो मीन्स वी की वैल्यू क्या होगी यहाँ से, वॉल्यूम किसके इक्वल आ गया आपके पास, curl G by curl P T into N. हमने कुछ नहीं किया, समथिंग सिंपली कंपेयर किया है, ठीक है। एंड डी टी के रिस्पेक्ट में कौन सी टर्म है, ये एस, तो मीन्स नेगेटिव, तो यहाँ पे जो माइनस एस की वैल्यू कितनी आ गई, ये तो वी की वैल्यू माइनस एस की वैल्यू आ गई आपके पास my curl G by curl T, constant क्या है आपके पास pressure into N, ठीक है। अब इन दोनों, अब हम नेक्स्ट कैलकुलेट करेंगे variation of chemical potential, जो म्यू है इसका वेरिएशन देखेंगे एक बार temperature के रिस्पेक्ट में, एक बार pressure के रिस्पेक्ट में, ठीक है। ये हमने देख लिया, जो म्यू है वो किसके इक्वल है, जैसे आईथ पार्टिकल के लिए मान लिया हमने, तो ये हो जाएगा curl G by curl N I, ठीक है। N I ith particle means one two three and so on ith तक, एंड कांस्टेंट क्या हो जाएगा temperature pressure, जैसे number of mole N one N two, ठीक है, एन वन है एन टू एंड सो ऑन। अब क्या करना है, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लीजिए, ठीक है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करो आप किसके रिस्पेक्ट में, क्योंकि हमें वेरिएशन किसके रिस्पेक्ट में चाहिए, temperature के, तो हमें किसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, temperature, तो इसका डिफ्रेंशिएट करो temperature, तो क्या हो जाएगा curl mu I by curl T, respect में कांस्टेंट सेम pressure और नंबर ऑफ मोल, तो इसका करेंगे तो क्या हो जाएगा curl square G curl N I तो था ही, एंड रिस्पेक्ट में किसके कर दिया डेरिवेटिव temperature के, ठीक है। अब हमने एक रिलेशन देखा था क्या, जो फोर्थ इक्वेशन थी हमारे, जो curl G by curl T है, देखो अब इस थिंग्स का डेरिवेटिव कर दो आप with respect to N I के, तो क्या हो जाएगा आपके पास ये थिंग्स, जो इक्वेशन टू मान लो आप इसको, तो इसका रिस्पेक्ट डिफ्रेंशिएट कर दो विद रिस्पेक्ट टू टी, ठीक है, with respect to N I, तो क्या हो जाएगा देखो curl G by curl T, T के रिस्पेक्ट में था, हमने रिस्पेक्ट टू एन आई किया है, कर्ल टी इंटू में curl N I equal to minus, यहाँ पे देखो एस का किसके रिस्पेक्ट में, number of mole mean change in curl N I, constant क्या आपके पास temperature pressure N one N two, ठीक है। अब देखो यहाँ से क्या आ रहा है curl square G N N T I, और यहाँ से जो curl square G curl T N I किसके इक्वल आ गया माइनस, दोनों को कंपेयर कर सकते हैं, तो क्या थिंग्स आ गए आपके पास, इसको हम क्या लिख सकते हैं माइनस एस आई बार। ये हमने देखा था ना कि जो पार्शियल मोलर जो सिस्टम था, जो प्रॉपर्टी डिस्कस की थी किसकी था एक्स आई बार, एक्स किसका, जैसे हमने जी ले लिया था तो उसको जी आई बार, तो एंट्रोपी है यहाँ पे एस है तो एस आई बार, ठीक है। तो इसको हम क्या पुट कर सकते हैं, तो जो कर्ल म्यू आई जो by curl T constant pressure and किसके इक्वल आ गया, ये थिंग्स किसके इक्वल आ गई माइनस एस आई बार के। तो इसको हम कैसे डिफाइन करेंगे कि वेरिएशन किसका कर रहे हैं, वेरिएशन यहाँ पे म्यू क्या है chemical potential का of a component, means variation of chemical potential of a component किसी भी सिस्टम का with respect to temperature at constant pressure and compositions किसके इक्वल आ गया टू दी पार्शियल, इसको हम बोलेंगे क्या partial मोलर एंट्रोपी, ठीक है। देखो जी था तो हमने बोल दिया था पार्शियल मोलर free energy, अब यहाँ पे एस है तो एस क्या होता है एंट्रोपी, तो means partial molar entropy of that component. तो आपसे थ्री या फोर मार्क्स में ड्राइव करना पूछ लेते कई बार, ऐसे डिफाइन बोलेगा कि define chemical potential and variation बताओ chemical potential का विद temperature और pressure, तो आपको डायरेक्ट बताना है, उसको डिफाइन कर सकते हैं। आपको फॉर्मूले से हम डिफाइन कर सकते हैं क्या। अब देखो अब हमें क्या करना है कि जो chemical potential, अब हमने क्या है temperature के रिस्पेक्ट में, अब सेकंड हम कैलकुलेट करेंगे जो mu I with respect to pressure देखेंगे, तब कांस्टेंट को क्या हो जाएगा temperature और नंबर ऑफ मोल, वो वेरिएशन देखेंगे किसके इक्वल आएगा, ठीक है। ये हमें पता है म्यू कितना, सेम थिंग कल जी बाई कल नहीं temperature फर्स्ट हो गया, ठीक है। अब हमें डिफ्रेंशिएट करना है जो म्यू आई है ना, यहाँ पे तो हमने क्या था temperature के, क्योंकि हमें वेरिएशन temperature, अब हमें किसके वेरिएशन देखना है pressure का, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू pressure, तो क्या हो जाएगा curl mu I by curl P, constant क्या पी के है तो कौन बच गया temperature number of mole equal to curl square G. देखो कर्ल एन आई था, किसके रिस्पेक्ट में कर दिया pressure, तो क्या गया इनटू में कर्ल पी, ठीक है। एंड ये थिंग्स हमने देखी थी जो curl G by curl P था, देखो curl G by curl P वो किसके इक्वल आया था वी के, ठीक है। तो क्या अब इस थिंग्स का हम जो डिफ्रेंशिएट कर देंगे with respect to N I, यहाँ पे हमें जो temperature वाले टर्म का क्या था एंड pressure वाले में इस थिंग्स का करेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपके पास, देखो curl square G by curl P into में curl N I equal to, देखो वी का इस थिंग्स का क्या हमने एन आई के रिस्पेक्ट में curl V by curl I, देखो सो सिंपल है वैसे डेरिवेशन इसका, temperature pressure N one N two ये थिंग्स होगी। एंड ये जो curl square G curl नहीं था किसके इक्वल था कर्ल म्यू आई, तो means curl mu I by curl P temperature into में एन। एंड इस थिंग्स को क्या लिख सकते हैं हम V I bar, same things यहाँ पे नीचे कुछ भी हो, जैसे हमने जो curl S by curl नहीं था उसको एस आई बार से लिख दिया था, जी था यहाँ पे तो जी आई बार से लिख दिया था। जैसे हमने सिंपल पार्शियल मोलर टर्म्स निकाले थे ना एक्स आई बार, वो किसके इक्वल था जैसे curl X by curl I, तो यहाँ पे एक्स जो थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी चेंज हुई है तो इसको हम वी आई डैश लिख दें, तो ये हमारे पास रिलेशन आ गया, वेरिएशन आ गया ना chemical potential का with respect to pressure at constant temperature and number of जो मोल्स बोल सकते हो या कंपोजिशन किसके इक्वल आ गया वो पार्शियल, इसको बोलेंगे हम अब partial molar volume of that component, जो भी आपका कंपोनेंट है उसका पार्शियल मोलर वॉल्यूम। तो आपको क्या देखना है कि जो अगर chemical potential का वेरिएशन pressure के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं ना, तब तो आपके पास वी आई के इक्वल आएगा जी पार्शियल मोलर वॉल्यूम के, एंड temperature के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं ना तब वो किसके इक्वल आएगा एंट्रोपी के, ठीक है। एंड ये आपको ड्राइव करना आना चाहिए, आपका पूछ लेते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है chemical potential and its variation. I hope आपको डेरिवेशन समझ आया होगा। Thanks for watching my channel.